हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ लॉन्ग स्लीव कफ डिज़ाइन। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये स्लीव है जो कि सिंपल स्लीव अपन काटते हैं उसी तरीके से। और अगर आपको सिंपल स्लीव की कटिंग की वीडियो देखनी है तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूँगी, आप वहाँ से क्लिक करके देख सकते हैं। तो ये जो हमारी लेंथ है साढ़े अठारह है, बन के हमें जो चाहिए अठारह इंच चाहिए, मतलब थ्री फोर्थ जो बोलते हैं वो स्लीव है। तो ये सीधा साइड है और उल्टी साइड से मैंने क्या किया है, इसके बॉटम में इस तरीके से फ्यूजिंग पेपर चिपका दिया है, तकरीबन साढ़े तीन इंच चौड़ा, और पूरे इस तरीके से बॉटम में लगा दिया है। तो इसको सीधा कर लेंगे हम, और ये हमारी सेंटर की लाइन है। तकरीबन ये डिज़ाइन जो रहेगा हमारा तीन इंच तक रहेगा और सवा तीन इंच तक हम इसमें इस तरीके से निशान लगा देते हैं। ये सेंटर का निशान हो गया और यहाँ पे इस तरीके से निशान लगाएंगे। टोटल ये हाफ इंच है, यहाँ से लेकर यहाँ तक। इसको भी सीधा कर लेंगे हम। तो इस तरीके से हो गया। तो इसमें क्या है कि हम लूप्स लगाएंगे, इस साइड में लूप्स आएंगे। तो ये देखिए मैंने डोरी बनाई थी जिसमें से दो दो इंच के मैंने इस तरीके से डोरी काट ली है। इनको मुझे इस तरीके से लगाना है। तो जो सिलाई होगी वो हमारी इस वाली लाइन पे होगी, तो इस तरीके से लगाएंगे हम। चलिए लगा लेते हैं। तो फ्रेंड्स, ये मैंने एक और कपड़ा लिया है। तो कपड़ा जो है हमारा इस तरीके से मैंने फोल्ड किया हुआ है। कपड़े की जो चौड़ाई है मैंने चार इंच ली है और ये जो इस पे पेपर पेस्टिंग चिपकाया हुआ है ये मैंने सवा तीन इंच लिया हुआ है। तो मेरे को इस तरीके से इस पे भी निशान लगाना है, पर अब की बार ये फ्यूजिंग पेपर के यहाँ से लगाना है। तो ये हमारा सेंटर है। इसी तरीके से यहाँ पे भी निशान बनाएंगे हम, टोटल हाफ इंच का। और ये देखिए इस तरीके से मैंने कपड़े को इस पे फोल्ड कर दिया है। इसे हमें इस तरीके से रखना है सेंटर में मिलाते हुए। सिलाई मैं आपको बता देती हूँ किस तरीके से होगी। सिलाई हमारी इस तरीके से हम दबाएंगे, फिर इस तरीके से सिलाई लगाएंगे। चलिए लगा लेते हैं। अब हम सेंटर की ये जो लाइन है इसको कट करेंगे और यहाँ पे इस तरीके से कट करना है हमें, यहाँ पे कोने पे इस तरीके से। सिलाई को नहीं छूना है कट से, बिल्कुल इस तरीके से कट करना है जैसे निशान लगाया मैंने।
चलिए इसको उल्टी साइड पलटा लेते हैं। तो इसको अच्छे से प्रेस कर लूँगी। तो फ्रेंड्स ये देखिए मैंने इसको अच्छे से पलटा के प्रेस कर लिया था। उल्टी साइड से यहाँ पे क्या करना है, आपको तुरपाई कर देनी है। और ये देखिए मैंने बटन्स भी लगा लिए हैं इस तरीके से। ये तो मैंने फैंसी बटन लगाए हैं, आप चाहें तो फैब्रिक बटन भी बना के लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस video में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट video में। आई होप कि आपको ये video पसंद आई होगी, और अगर आपको ये video थोड़ी सी पसंद है प्लीज़ लाइक का बटन जरूर दबा देना। Thank you for watching.